नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आरक्षण और खतियान पर नए सिरे से विधेयक लाएगी सरकार। Jharkhand सरकार एक बार फिर ओबीसी आरक्षण और 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीयता को परिभाषित करने संबंधी विधेयक को विधानसभा से पास करा सकती है। विभागीय सूत्रों के अनुसार पूर्व में दोनों विधेयक को लेकर की गई आपत्तियों पर राज्य सरकार विधिक परामर्श ले रही है और इसी को आधार बनाकर नए सिरे से विधेयक लाने की तैयारी है। ज्ञात हो कि पिछड़ा वर्ग आरक्षण विधेयक को राज्यपाल ने इसी वर्ष अप्रैल माह में अटार्नी जनरल के परामर्श के बाद लौटा दिया था। अटार्नी जनरल ने अपने परामर्श में इस बात का हवाला दिया था कि इस विधेयक के पास होने से पूर्व में सुप्रीम कोर्ट की ओर से दिए गए कई आदेशों की अवहेलना होगी। वहीं Jharkhand पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण संशोधन विधेयक को लेकर सत्ताधारी गठबंधन ने अपने घोषणा पत्र में भी प्राथमिकता श्रेणी में रखा था। वर्तमान में राज्य में पिछड़े वर्गों को चौदह प्रतिशत आरक्षण का लाभ मिल रहा है, जिसे बढ़ाकर राज्य सरकार सत्ताईस प्रतिशत करना चाह रही है। वहीं अनुसूचित जनजाति का आरक्षण छब्बीस प्रतिशत से बढ़ाकर अट्ठाईस प्रतिशत और अनुसूचित जाति का आरक्षण दस प्रतिशत से बढ़ाकर बारह प्रतिशत करने का प्रस्ताव था। Jharkhand पुलिस एसोसिएशन ने मुख्यालय के खिलाफ मोर्चा खोला। Jharkhand पुलिस एसोसिएशन ने पुलिस मुख्यालय के खिलाफ ही मोर्चा खोल दिया है। रविवार को एसोसिएशन के कार्यकारिणी की बैठक में कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। महत्वपूर्ण निर्णय में पुलिस मुख्यालय के प्राधिकार के द्वारा चुनाव पर रोक लगाने के फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट जाने का प्रस्ताव पास हुआ है। बता दें, Jharkhand में जूनियर पुलिस अफसरों की प्रतिनिधि संस्था Jharkhand पुलिस एसोसिएशन ने पुलिस मुख्यालय के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। रविवार को एसोसिएशन की केंद्रीय कार्यकारिणी की बैठक संपन्न हुई। बैठक में पुलिस मुख्यालय के प्राधिकार के द्वारा चुनाव पर रोक लगाने के फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट जाने का प्रस्ताव पास किया गया। वहीं सप्तम महाधिवेशन होने तक वर्तमान केंद्रीय कार्य समिति के केंद्रीय पदाधिकारियों, सदस्य क्षेत्रीय प्रक्षेत्रीय मंत्रियों का कार्यकाल का विस्तार अगले आदेश तक के लिए लिया गया है। सुखाड़ की ओर Jharkhand 45 प्रतिशत कम हुई बारिश। Jharkhand एक बार फिर से सुखाड़ की दहलीज पर खड़ा है। मौसम विभाग के अनुसार अब तक राज्य में 45 फीसदी कम बारिश हुई है। ऐसे में किसान परेशान होने लगे हैं। बता दें 2022 में Jharkhand के 22 जिलों के 226 प्रखंड में पड़े भयंकर सुखाड़ के बाद 2023 में भी एक बार फिर से अकाल की दहलीज पर खड़ा है। राज्य में 22 जुलाई तक सामान्य से 45 प्रतिशत कम बारिश हुई है। वहीं अच्छी बारिश की उम्मीद लगाकर किसानों ने अपने अपने खेतों को जुताई कर तैयार रखा है। किसी तरह पानी की व्यवस्था कर खेत के एक कोने में बिचड़ा भी तैयार कर लिया है, लेकिन इतनी वर्षा नहीं हो रही है कि इन बिचड़ों को खेत में रोपा जा सके।
मणिपुर घटना को लेकर आदिवासी समाज में आक्रोश। मणिपुर की घटना को लेकर Jharkhand में आदिवासी संगठनों के साथ ही कांग्रेस हमलावर रुख अपनाए हुए हैं। Ranchi में आदिवासी संगठन के लोगों ने पैदल मार्च कर मणिपुर की घटना का विरोध जताया। इस मार्च में सैकड़ों की संख्या में आदिवासी समाज के लोग शामिल थे। बता दें, प्रदर्शन करने पहुँचे Ranchi पढ़ा सरना प्रार्थना सभा के कार्यकर्ताओं ने कहा है कि आज देश में चरम स्तर पर मानवता शर्मसार हो रही है। मणिपुर की घटना में जिस तरह से दो आदिवासी महिलाओं को सरेआम पुलिस के संरक्षण में निर्वस्त्र किया गया, वह कहीं से भी जायज नहीं है। पेट्रोल सब्सिडी के तौर पर मिलता है दो सौ पचास रुपये। Ranchi में पेट्रोल सब्सिडी योजना का लाभ लेने वाले लाभुकों की संख्या में कमी आई है। इसकी वजह लोगों में जागरूकता की कमी और प्रत्येक तीन माह पर डाटा का रीवेरिफिकेशन नहीं कराना है। साथ ही जिला आपूर्ति कार्यालय द्वारा जागरूकता अभियान भी नहीं चलाया जा रहा। बता दें, इन सब कारणों की वजह से सिर्फ डेढ़ साल में लाभुकों की संख्या दस प्रतिशत से भी कम हो गई। जनवरी 2022 में जहां अठारह हज़ार दो सौ छब्बीस राशन कार्ड धारियों को योजना का लाभ दिया गया था, वहीं जून 2023 में इनकी संख्या 1640 तक पहुंच गई। योजना के अंतर्गत राज्य के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2023 एवं Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत राशन कार्ड धारियों दो पहिया वाहन परिवारों को प्रति माह दो सौ पचास रुपये पेट्रोल सब्सिडी दी जाती है। धनबाद में एक्स्ट्रा ट्यूशन के नाम पर नाबालिग छात्रा से गंदी हरकत करता था शिक्षक। धनबाद के धनसार थाना क्षेत्र पुराना स्टेशन में एक प्राइवेट ट्यूशन ने अपने एक नाबालिग छात्रा के साथ बनाए गए अश्लील वीडियो एक सोशल साइट इंस्टाग्राम में वायरल कर दिया है। यह वीडियो वायरल होते ही छात्रा के पिता ने शिक्षक शाहरुख अली के खिलाफ धनसार थाना में अपनी बेटी के साथ अश्लील हरकत करने और छेड़खानी करने की शिकायत दर्ज कराई है। पुलिस इस मामले में शाहरुख के खिलाफ पोक्सो एक्ट समेत कई धाराओं के तहत मामला दर्ज कर लिया है। साथ ही शाहरुख को गिरफ्तार कर रविवार को ही जेल में भेज दिया गया। छात्रा और शाहरुख दोनों अलग अलग समुदाय के हैं, जिससे स्थानीय लोगों में शाहरुख के खिलाफ आक्रोश है। ढोल नगाड़े और लाउडस्पीकर के साथ गैंगस्टर प्रिंस खान के घर पहुँची धनबाद पुलिस। Jharkhand के कारोबारियों को मिल रही धमकी और गोलीबारी की घटनाओं के बाद पुलिस एक्शन में है। पुलिस मुख्यालय गैंगस्टर के नेक्सस को तोड़ने के लिए लगातार कार्रवाई कर रही है। इसी बीच धनबाद बैंक मोड़ थाना पुलिस ने वासेपुर कमर मखदूमी रोड स्थित प्रिंस खान के घर इश्तेहार चिपकाया गया। पुलिस ने इश्तेहार तो चिपका दिया है, लेकिन प्रिंस खान के आवास पर अभी कोई नहीं रहता है। रविवार शाम को लगभग साढ़े छः बजे के आसपास बैंक मोड़ थाना और भोली थाना के पुलिस इश्तेहार चिपकाने के लिए ढोल नगाड़े और लाउडस्पीकर के साथ पहुँची। इस दौरान प्रिंस खान के आवास के पास पुलिस द्वारा लाउडस्पीकर पर प्रिंस खान के अपराधों की जानकारी दी गई।
गिरिडीह के गांवों में हाथियों का झुंड बच्चों को सूंड से पटका। गिरिडीह के डुमरी प्रखंड की खुद्दीसार पंचायत के खुटर गुरहो गांव में शनिवार देर रात नौ हाथियों का झुंड घुस गया। इस झुंड ने गांव के मोहन यादव के घर पर हमला कर दिया। घर तोड़कर एक हाथी ने अंदर सो रहे उनके 10 साल के बेटे सत्यम यादव को सूंड में लपेट कर फेंक दिया। किसी प्रकार आग जलाकर वह शोर मचाते हुए ग्रामीणों ने हाथियों को खदेड़ा। सत्यम का इलाज कराया जा रहा है। गनीमत रही कि हाथी ने सत्यम को उठाकर फेंक दिया, उसे कुचला नहीं, अन्यथा अनहोनी भी हो सकती थी। बता दें, गांव वालों ने बताया है कि मोहन का पुत्र घर में सो रहा था। रात में उसके घर को हाथियों के झुंड ने घेर लिया। गुमला में दसवीं की छात्रा के साथ दरिंदगी, पाँच महीने की गर्भवती हुई किशोरी। गुमला के एक स्कूल में पढ़ने वाली एक नाबालिग छात्रा दरिंदगी का शिकार हुई है। दसवीं कक्षा में पढ़ाई कर रही अविवाहित नाबालिग छात्रा पाँच महीने की गर्भवती हो गई। इस मामले का खुलासा तब हुआ जब छात्रा के पेट में दर्द होने की शिकायत के बाद सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया। चिकित्सकों ने जब किशोरी की जांच की तो पता चला कि वह पाँच महीने की गर्भवती है। छात्रा का इलाज सदर अस्पताल में चल रहा है। परिजनों ने दुष्कर्म मामले में गुमला थाना में एफआईआर दर्ज कराई है। किशोरी के अनुसार घर से स्कूल आने और जाने के दौरान युवक द्वारा उसके साथ छेड़छाड़ करता था। 20 फरवरी 2023 को स्कूल से छुट्टी के बाद घर लौटने के दौरान युवक ने हाथ पकड़कर जबरन टोंगरी ले गया था। हजारीबाग के दुकान का ताला तोड़ चोरों ने उड़ाए 20 लाख के आभूषण। हजारीबाग के हुरहू बड़का गांव मेन रोड पर स्थित मुन्नी ज्वेलर्स नामक एक दुकान का ताला तोड़कर चोरों ने करीब 20 लाख रुपए के आभूषण और नकदी पर हाथ साफ कर दिया है। चोरी की यह घटना शनिवार देर रात करीब दो से तीन बजे की बताई जा रही है। चोरी यह वारदात दुकान में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। चोर करीब एक घंटे तक दुकान में आराम से चोरी करते रहे और फिर चलते बने। सुबह दुकान का शटर खुला देख लोगों ने इसकी सूचना संचालक को दी। चोरी की सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने दुकान छानबीन की। पुलिस अपराधियों की धरपकड़ के लिए छापेमारी शुरू कर दी है। बता दें, मुन्नी ज्वेलर्स संचालक सुरेश प्रसाद सोनी ने बड़ा बाजार थाना में घटना को लेकर एफआईआर दर्ज कराई है। बाबूलाल मरांडी ने बीजेपी अनुसूचित एसटी मोर्चा के कार्यकर्ताओं को कमल खिलाने का दिया संकल्प। Jharkhand प्रदेश बीजेपी अनुसूचित जनजाति मोर्चा की विशेष बैठक मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष शिव शंकर उरांव की अध्यक्षता में संपन्न हुई। इस बैठक में Jharkhand बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने शिरकत करते हुए मोर्चा कार्यकर्ता को टास्क देते हुए कहा है कि मोर्चा अपने संगठन को मजबूत करे। साथ ही कहा कि Jharkhand के सभी जनजाति आरक्षित सीट पर कमल खिलाने का संकल्प ले। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है कि Jharkhand प्रदेश में जनजाति समाज आठ लोकसभा एवं 40 विधानसभा क्षेत्र में निवास करते हैं। मोर्चा कार्यकर्ता इन सभी क्षेत्रों में काम करे।
राजमहल मानिक चक के बीच गंगा नदी में कूदी विवाहिता की जांच में पुलिस। राजमहल मानिक चक के बीच चलने वाली फेरी सेवा जहाज से रविवार को एक विवाहिता ने गंगा के तेज बहाव में कूदकर अपनी जान दे दी। बताया गया है कि पानी जहाज से यात्रा कर रही महिला अपने पति से मोबाइल पर किसी बात को लेकर झगड़ रही थी। इसी बीच बार बार नदी में कूदने की धमकी भी दे रही थी। इसके कुछ देर बाद सही में महिला गंगा नदी में कूद गई। महिला के नदी में कूदने पर काफ़ी देर तक उसकी खोजबीन की गई, लेकिन महिला नहीं मिली। महिला के भाई ने बताया है कि उसकी बहन की छः माह पहले ही लव मैरिज हुई थी। इस शादी से सभी खुश थे, लेकिन पता नहीं क्या बात हुई कि बहन गंगा नदी में कूद गई। इधर पुलिस मामले की जांच कर रही है। कोविड काल में लौटे प्रवासियों से बढ़ा एचआईवी। Jharkhand में एक शोध के बाद अहम खुलासा हुआ है। कोविड लॉकडाउन के दौरान बाहर से घर वापस लौटे प्रवासियों से धनबाद, बोकारो और गिरिडीह में एचआईवी के मामले बढ़े हैं। धनबाद मेडिकल कॉलेज एसएनएमएमसी के मेडिसिन और कम्युनिटी मेडिसिन विभाग द्वारा किए गए एक रिसर्च में यह बात सामने आई है। बता दें, राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन नाको द्वारा यह रिसर्च कराया गया था। तीन जिलों में तीन महीने तक चले इस रिसर्च में 33 एचआईवी ग्रसित मरीजों की पड़ताल की गई। इस रिसर्च में मेडिसिन विभाग के विभागाध्यक्ष डॉक्टर यूके ओझा, कम्युनिटी विभाग के विभागाध्यक्ष डॉक्टर रवि रंजन झा और डॉक्टर ऋषभ राणा शामिल थे। विश्व आदिवासी दिवस कार्यक्रम स्थल का लिया जायजा। विश्व आदिवासी दिवस पर Ranchi में दो दिवसीय राष्ट्रीय स्तरीय कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। इसको लेकर रविवार को नगर विकास सचिव विनय चौबे जेल चौक स्थित भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान सह संग्रहालय का जायजा लिया। इसमें प्रदर्शनी, food court, parking, light and sound show, film festival, seminar आदि के लिए चयनित स्थल का निरीक्षण करते हुए संबंधित पदाधिकारियों को कई आवश्यक दिशा निर्देश दिए। बता दें कि Jharkhand के समृद्ध जनजातीय जीवन दर्शन की खूबसूरती को देश दुनिया में अलग पहचान दिलाने के लिए पिछले वर्ष विश्व आदिवासी दिवस के अवसर पर पहली बार Jharkhand आदिवासी महोत्सव का आयोजन हुआ था। इस वर्ष इसे और भी भव्य तरीके से मनाने की योजना है। Jharkhand में पेपर लीक करने वालों को 10 साल की सजा और एक करोड़ तक जुर्माना। प्रतियोगी परीक्षाओं में पेपर लीक की घटनाओं और नकल रोकने के लिए राज्य सरकार नकल विरोधी कानून बना रही है। इसके लिए विधानसभा के मानसून सत्र में विधेयक लाने की तैयारी है। बता दें, राजस्थान, गुजरात व उत्तराखंड की तर्ज पर कानून निर्माण का प्रस्ताव तैयार किया गया है। प्रस्ताव में पेपर लीक करने का दोषी पाए जाने पर 10 वर्षों का कारावास और एक करोड़ रुपए तक का जुर्माना लगाकर दंडित किया जा सकता है। वहीं परीक्षाओं में नकल करने का दोषी पाए जाने पर संबंधित विद्यार्थी को भी तीन वर्ष तक के कारावास का प्रावधान किया गया है। दोषी छात्र पर एक लाख रुपए तक अर्थदंड और अगले दो वर्षों तक परीक्षाओं में शामिल होना प्रतिबंधित करने का दंड भी दिया जा सकता है। कैबिनेट की आगामी बैठक में इस प्रस्ताव पर मुहर लगाई जा सकती है। धन्यवाद।